आदर्निय राजना सिंग जी लेखक द्वय श्री उदय महरकर जी श्री चिलायू पंडिज जी और प्रकाशक महदे श्रिमान कपीश महराजी श्रद्धेय संतवरिंद उपस्थेक नागरीक सज्जन माता भगिनी मैं एक मजाक कर सकता हूँ आज कि राजना जी को जल्दी जाना है ताहियारी का समय उनके पास नहीं था तो मैंने मेरे मुद्धे उनको दे दिये बोलने के जिए उनके अनुमती लेकर मैं मजाक कर रहा हूँ परन्तु सावरकर जी के बारे में वास्तों में सही जानकारी का आज के भारत में अभाव एक समस्या है जैसा मैंने कहा था महारकर जी को कि आपने धननजय कीर जी की पुस्तक लेखी क्या वो एक और रिसर्च किताब है उस समय वो एक ही थी और आज दो हो गई है विक्रम संपच जी ने दो वॉल्म लिखे है ये तीसरी है तीनों का धंग अलग-अलग है धननजय कीर साहब की किताब ये चरित्र है विक्रम संपच जी की किताब सावरकर जी के सभी बातों पर कॉमेंटरी है लेकिन मैं दोनों लेखकों का अभिनन्दन करना चाहूंगा कि आज के समय में सावरकर जी के जिन बातों की आवश्यक्ता सबसे अधिक अपने देश को है उसको एक साराउश के रूप में लेकिन विच स्कॉलरली रिगर एंड रिसर्च ऐसा इस पुस्तक में दिया गया है तो ये तीनों पुस्तके जिनको सावरकर जी का अध्यान करना है उनको एक कंपलसरी रीडिंग के नाते और देखना पड़ेगा इनको क्योंकि जैसा बताया गया बार-बार की सावरकर जी को बदनाम करने की मुहिम चली और सावरकर जी सामने थे हिंदुत्व का विचार आज बोलने वाले लोग उस समय बोलने वाले लोग वो सामने थे संगा सामने था इनके बदनामी की मुहिम चली है स्वतन्रता के बाद बहुत तेजी से चली है लेकिन असली लक्ष क्या है असली लक्ष इनके पीछे यह हमारे पी परमेश्वरन जी थे उनका एक लिक आज है मैंने पढ़ा हमारे प्रफुलजी ने मुझे दिया तो उन्होंनी इसी विशे पर लिखा है कि आज संगा और सावर कर पर बड़ी ठीका टिपणी हो रही लेकिन असली अच्छा दूसरा है इसके बाद होंगे नंबर लगेगा स्वामी विवेका अनन्द, स्वामी दयानन्द सरस्वती, योगी अर्विंद, इनका लगेगा क्योंकि जो भारत की वास्तविक राष्ट्रियता है उसका प्रथम उद्गोष इन तीनों ने किया है और सावरकर जी को ठिका का लक्ष बनाते समय ऐसा भी लिखा गया है कि सावरकर जी ऐसे क्यों बने इन तीन लोगों के विचारों के करने से बने क्योंकि लक्ष व्यक्ति नहीं है, लक्ष है भारत की ये राष्ट्रियता जो पूरे दुनिया को जोडने का एक मार्ग उजागर करती है और लोग जोड़ जाए तो जिनके दुकान बंद होंगे उनको लगता है कि ये नहीं होना चाहिए और स्वाबाई भी कहें वो विचार मानवता का ही है उस मानवता के विचार को ही अपनी भारतिय परंपरा की भाषा में धर्म कहा जाता है अब धर्म याने पूजा आप मानेंगे तो जोड़ता नहीं है पूजा है अलग-अलग है, सब की अलग-अलग है उससे विशिष्टा आइडेंटिटीज बनती है, है उसकी माननेता होनी ही चाहिए लिकिन भारतिय भाषा के परंपरा के अर्थ में धर्म का शब्द वो नहीं है जोडने वाला, उपर उठाने वाला, विखरने न देने वाला इहलोक और परलोक दोनों में सुख दे सकने वाला प्रत्थम, मध्य और अंत तीनों जगा आनंदम है और प्रत्यक के स्वभाव का ध्यान रखते हुए उसके कर्तवे का निर्धारन करदेने वाला शाश्वत तत्व धर्म है सर्वदूर चलता है अब ये विद्वानों की बात होगी अगर आज की भाषा में समझा ना है तो हमको यही कहना पड़ेगा कि माना होता है या संपूर्ण विश्व की एक अधा सावरकर जी ने उसका ही प्रतिपादन किया उसको एक अलग शब्द हिंदूत्व दे के प्रतिपादन किया गया उसके पहले नहीं होगा सरसग्याद अहम्मद खां के बारे में कहा गया कि बात तो ठीक ही है पाकिस्तान की कलपना का मुसलिम असंतोष के जनक उनको कहा जागा है लेकिन उसके पहले की बात है जब वो बैरिश्व बने लाहोर में आरिया सभा के द्वारा उनका अभिनन्दन हुआ और उनने कहा कि ये हिंदों में बहुत बैरिश्व हो गया है मुसलमानों में ये पहले है इसलिए इनका अभिनन्दन किया जा रहा है तो उस पर उन्हों ने जो भाषन किया हूँ उन्होंने कहा कि मुझे बड़ा दुख हुआ कि हमारे लिए एक अलग शब्द का प्रयोक किया गया वो हमारी पूझा का निर्जैश करने वाला शब्द है लेकिन इसलाम से हमने पूझा ली तो क्या हुआ भारत माता के पुत्र नहीं है क्या हमको आब हिंदू नहीं मानते हैं क्या भारती ये जनमानस की ये स्थिती थी लेकिन कट्टरपन की हवाय चली और इतिहास में ये पहली बार नहीं हुआ है इतिहास में जब दाराशिकों हुए अकबर हुए तो उसके बाद अवरंग जेब भी हुआ जिसने चक्का उल्टा घम आया इसे जब मावरकर जी कहते है कि उनका नाम नहीं होना चाहिए दाराशिकों का होना चाहिए तो मैं उनका सो प्रतिसत समर्धन करता हूँ हमारे हाँ हाकिम खान सुरी भी हो गए इबराहिम खान गार्दी भी हो गए हसन खान मेवाती भी हो गए सेना के वीरो में सब के नाम है अश्वाक उल्ला खान जैसे क्रांतिकारी हो गए सुनता हूँ कि जब उनको पूछा गया एक बार कि आपकी इच्छा क्या होगी मरते समय तो ने कहा हूँ कि मैं मुसल्मान हूँ इसलिए पुनर जन्मा में विश्वास नहीं करता हूँ लेकिन मेरे परम मित्र राम बिस्मील है वो विश्वास करते हैं अगर उनकी बात सही है तो खुदा जरूर मुझे पूछेगा कि अगला जन्म कहा लेना है तो मैं कहूंगा भारत में ही ऐसे नाम बहुत है हमारे पास उनके नाम गुंजने चाहिए उनके नाम दिये जाने चाहिए अभी मैं जम्मू कश्मिर से आया तो वहां पता चला कि ऐसे शहीदों के नाम वहां के स्कुलों को देनी की एक उजना चलिए बहुत अच्छी बात होगी क्योंकि हमारे आदर्श वो है हमारी पूजाएं अलग हो सकती है परंतु पूजा हुई तो क्या हुआ हमारे पूरवश तो वही है वो तो नहीं बदल सकते हम मात्रु भूमी हम नहीं बदल सकते जो भारत का है उसकी सुरक्षा प्रतिष्टा भारत के ही साथ जुड़ी है विबाजन के बाद भारत से स्थलांतर करके पाकिस्तान में गए मुसल्मानों की प्रतिष्टा पाकिस्तान में भी नहीं है क्योंकि जो भारत का है वो भारत का ही है वो बदल नहीं सकता और हम सब पर एक उधारवाधी संसकृटी उधारवाधी ये उधारता मै संस्कृटी का सब पर पर परिणाम है उसी की विराशत हम को आगे لे जाती है उसी के कारण हम सब लोग यहां मिलकर रहे रहे वह हिंदूत्व है उसका पहले उद्गोश करने की जरुरती नहीं पड़ती थी सावरकर जी नहीं भी कब किया सन अठासो सत्तावन का सातंत्र समुर उन्होंने लिखा पहले कारणों की मिमावसा की और बाद में कैसा शुरू हुआ स्वातंत्र समुर इसका जो वरणन है उसको पढ़ी है उन्होंने लिखा है कि हिंदू राजाओं का भगवाज हिंडा और मुसल्मान नबाबों का चांतारा हरे रंग पर दोनों साथ साथ अंगरे जोगे यूनियन जाक के खिलाफ कड़े हो अभी अभी गाजियाबाद में एक पुस्तक का मैने उमोचन किया था तो उस पुस्तक के लेखक ने कहा कि वो जो मावल था वो हमने आगे हुने नहीं दिया ये हमारी गड़बड हो गई खिलाफत ये दूसरी गलती हमारी है मुसल्माव के लिए बोल गए था ये मावल बना था लेकिन उसको फिर वहाबियों के प्रभाव ने बदल दिया और अग्रीजों को ध्यान में आया कि हम यहां आश्वस्ता नहीं है सकते कभी भी यहां के सब लोग इनकी भाषाय अलग है प्रांत अलग है पूजाय सब कुछ अलग है और बाहर से भी आई पूजा एक है यहां पे फिर भी हमारे खिलाफ सब एक होके हमको यहां से बगा देंगे अगर हमको यहां स्थिरपद होकर राज्य करना है इस देश की लूट को चालू रखना है तो इनको तोड़ना पड़ेगा तो जो अनेक विभाजन उन्होंने खड़े किये उसमें एक किये विभाजन भी जो कट्टरपन के कारण बनना शुरू हो गया था उन्होंने उसको और चोड़ा किया इसका अनुभव सावरकरजी ने अन्दमान के जेल में लिया उनका हिंदुत्व ये जो ग्रंत है वो अन्दमान से वापस आने के बाद लिखा गया है क्योंकि जब ये कोला हल होने लगा कि हम एक नहीं हैं हम दो है हमारे यहां हमारी पूजा अलग है इसलिए हम अलग है आपकी पूजा अलग है तब ये जोर से कहना पड़ा कि पूजा के आदार पर बेदबाव न करने वाली यहां के रैट्रियता है वो हिंदु रैट्रियता है और इसलिए हम अलग नहीं है लोग गुंडागर्दी का सहरा लेके और इसको गले उतारनी की कोशिश कर रहे थे इसलिए कठोर शब्दों का उप्योग करना पड़ा इसावरकर जी द्वेश्टा नहीं थे लेकिन परिस्थितिया इसी थी तो जिस भाषा में जो बात समझ में आती है उस भाषा में उसको बोलना पड़ता है अपनी बात समझाने के लिए या शास्त्रा अर्था करने के लिए जब लोग बोलने लगते तो आवाज तबती है ना उस अत्रू थोड़ी है अमरे समसंद में क्या होता है मारपीटे यह नहीं होती बस बाकी तो सब होता ही है लेकिन बाहर आने के बाद एक ही जगह चाय पीते हुए सब मिलते हैं से मज़ाग सब चलते हैं शादी ब्याओं में एक दूसरी के गर जाते आते हैं सब समझते हैं कि उस परिस्थिते में उस प्रकार की बात होती है सावर करजी का हिंदुत्व विवेकानंद का हिंदुत्व इनका हिंदुत्व यह ऐसे बोलने की फैशन होगी हिंदुत्व एक है वो पहले से है और अखिर तक वह ही रहेगा वो सनटनाय hypothesis सावरकर जी ने उसका उद्गोश जोर से करना आवश्चक समझा परिस्थिति को देखकर और हम जानते हैं अब इतने वर्षों के बाद स्वतन्तरता के पच्चत्तरवे वर्षपर दहलीच पर खड़े होके हम जब परिस्थिति को दिखते हैं उनको ध्यान में आता है कि वो जोर से बोलने की तब ही आवश्चक्ता थी सब बोलते तो शायद विवाजन नहीं होता क्योंकि जिनको समझाया जा रहा था हमारे देश में कि आप अलगो आपकी पुजा अप अलग रो नहीं तो एक खा जाएंगे आपको यही डर भरा गया ना उनको हमको यह समझाना आता है कि इस देश में ऐसा कभी हुआ नहीं है बाकी सारे देशों में ऐसा हुआ है दुनिया में लेकिन हमारे यहां तो विश्व का हर देश जब अभी दिख ब्रमित हो लड़ खड़ाया सत्य की पहचान करने इस धरा के पास आया भूमिया हर दलित को कुछ कारती हर पतित को उद्धारती ऐसा हमारे देश है यहां जितने आये उतने विद्यमान है और सब चल रहे हैं और सब का स्वागत है स्विकार है इसलिए अलगाओ की बात मत करो विशेश अधिकारों की बात मत करो एक बार प्रमोजी महाजन नागपूर में आए और पहली बार नागपूर के मुवमेंपूरे में उनका कारिकरम रखा गया, सारवजनिक भाषन, बीजेपी के प्रतिक कुतुहल लोगों का जागरा था, मैं तो बीजेपी में काम वगर करता नहीं हूँ, किया नहीं है, लेकि बारो सो लोग थे उस सभा में, बुलाये वो तो सब आये ही थे, प्रमोज महाजन ने वाई विशाय रखा कि देखो हम राम मंदिर वाले हैं, उसके लिए आंदोलग कर रहे हैं, और हमको आपके वोटों की बिलकुल आशा नहीं है, तो ये सभा आपको आपके वोट अपने जेश के एक नागरिक हमारे भाई के नाते देखते हैं, और इसलिए हम अपेक्षा करते हैं कि सुखी रोटी हम का रहे हैं, तो हम आधी आपको देंगे, अधा-धा बाट कर खाएंगे, हम ये भी कहते हैं कि हम सुखी खाएंगे और आपको जली भी देंगे, ये सकते हैं, इसको आपको मानना है तो मानो, बाकी लोग आपको वोटर वोटर खुशा मत करके पीठ में चुरा भूखने वाले लोग हैं, हमारी भाशा सरल है, हम क्या करने वाले बता रहे हैं, अपीजमेंट आफ नन, ये हमारा नारा है, सावरकर जी ने यही कहा था, स्वतंतरता की उनकी जो कलपना थी, उसमें जैसे, जो जो उत्तम उदात उन्नत महनमजर वह सब, स्वतंतरता वगवती तेरे साथ इस भूमी पर आएगा, ये उनकी आशा थी, और तंतर के बारे में, उन्होंने बहुत गहन विचार करके बाते कही थी, एक के बाद एक उनकी भविश्वाने सत्य होती हुई, हमने अनुभो की है, वतंतर भारत हुआ, तब उन्होंने कहा, कि युवाओं का मिलिटराइजेशन होना चाहिए, क्योंकि हमको लड़ना पड़ेगा, एक तो देश खंडी चुगा है, शांती के लिए देश के विभाजन को हमने मान्यता दी, लेकिन ये सदाकिक जंजट मोल ली हमने, अब हमको शांती नसीब नहीं होगी, इसलिए तग्यार रहना पड़ेगा, उस समय भारत के शायद सवरक्षण विबाद में विचारिये चला था, कि अब तो सेना की कुछ आवश्यक्ता नहीं, तो क्योंनों कुछ फैक्टरीज लगाई जाए जिसको सेना चला है, और बासक में दिखा दिया, सेना की कितनी आवश्यक्ता है, तब से बाते बदली, लेकिन अभी अभी तक यहीं चल रहा था, कि सुरक्षा नीती चलेगी, परराष्टर नीती के पीछी पीचे, इसलिए कोई कुछ कर रहा है, नहीं, नहीं, चुप रहो, चुप रहो, क्योंकि दुनिया क्या कहेगी, अब चौदा के बाद पहली बार अनुबव आ रहा है, कि परराष्टर नीती सुरक्षा के पीछे पीछे चल भी, तो अगर लोगों को रखता है कि ये सावरकर्जी का यूग आ रहा है, तो इसमें कोई गलत बात नहीं है, क्योंकि ये देशवक्ती का यूग है, ये अपने राष्ट्रियता के गवरों और असली पहचान का यूग है, ये अपने देश के सब लोगों को उनके जाती, धर्म, पंथ, भाशा, प्रांत को बिना देके, करतव्य और अधिकार्थ दोनों में बराबरी की भागीदारी सिखाने वाला यूग है, दुद अछे हैं, हिंदुत्व काई और बराष्टा यह होता है, हिंदुत्व काई आर्थव पुजा से संबंद जो है, तो पुजा हैं अने भेने, यरमे देरमेनी रेीलिजेंस बहरतमे, और अपना-पना हैं अभी झाल रही है, आप मेंसे पुछ लोगोंने वरत लगी, अण अधिव मुल में एक है और अलग दिखने से आदमी अलग नहीं होता बाकी दुनिया कहती है एक होना है तो एक सा होना चाहिए unity is not possible without uniformity हमारे बिलकुल अलग विचार है हम कहते हैं विविध होना हमारा आनन्द है, हमारा उत्सव है हमारा अधिकार भी है सुरिष्टी का सुर्णगार भी है भगवान को लगा मैं एक हूँ अनेक हूँ इसलिए तो सुर्ष्टी उत्पन हुई तो हम अनेक हो रहे हैं या आनन्द की बात है लेकिम हम विशिष्ट है, विविध है, अनेक है इसका मतलब हम अलग है ये बिलकुल नहीं होता existence is one केवल मानों नहीं, चराचर सुर्ष्टी जो विध्यान भी आज सिद्ध करता है सावरकर जी शुद्ध वईध्यानिक मनोवृत्ति के थे अभी बताया, सावरकर जी याने तरक किसी भी बात को उन्होंने आख मूण कर स्विकार नहीं किया प्रत्यक्ष अनुभव के धरातल पर और बुद्धी के तरक के आधार पर जो सत्य उनको प्रतित हुआ उन्होंने बेबाग कहा, परिणामों की चिंता नहीं की मेरा क्या होगा, इसकी बिलकुल चिंता नहीं की उनका जीवन तो मेरा क्या होगा इस थिम पर चलने वाला जीवन थाई नहीं स्कूल में पढ़ते समय उन्होंने प्रतिज्या की थी कि देश की स्वतन्रता के लिए सर्वस्व समर्पन करके मैं जीवन जीऊंगा तो उन्होंने कहा है उनकी उसका विता में जिसको चिरायोजने उद्रुत किया मात्र भूमी के मुक्ति का ये जो प्रज्वली तगनी है उसमें हमने स्वार्थ को जला दिया और कृथार्थ हो गए और इसका कोई पस्चाताप नहीं मेरा बड़ा भाई वो जेल में है उसकी तुमारे वेदी पर बली चड़ रही है चोटा मैं फ्यम भुगत रहा हूँ चोटा भाई भी कारावास में है लेकिन ये क्या है हम अगर साथ भाई होते तो सब तुमारे इस थंडल पर हम बली देते उस कविता का नाम है मुर्त्य पत्र अन्दबान से उन्होंने अपने भावी को भेजा वापस आएंगे की नहीं आएंगे पता नहीं तो पत्र लिखते थे और प्रतिभाशाली थे ओजस्वी कविता तो वो कविता उन्होंने लिखी उसमें सब विचार ऐसी है ऐसे प्रखर व्यक्तितों वाले सावर करगी वो किसी बात को आखमून के स्विकार नहीं करते थे उन्होंने बहुत चिंतन किया परिस्थितिका चिंतन किया आप यह मत समझेए को मुसल्मान उसकी सत्र चे उनकी उर्दू गजले भी है एक से एक अंदमान में वहां के बंदियों को उन्होंने अपनी उर्दू कजले भी सुनाई वहां मुसल्मान बंदी भी थे सासंद्रवीर भी थे तो इतना उनका अध्यन निरिक्षन था और सबके मुनों को वह जानते थे तो सज्जनों से कैसा विवार करना और दुर्जनों से कैसा विवार करना आता था मुख्यपाला उनका दुर्जनों से पढ़ा तो उनकी भाशा वैसी हो गई अब लड़ाई में थे तो लड़ाई में तो कोई लड़ने वाला संदी की बात नहीं करता वो दूसरी एक डिप्लोमा से पीछे से चलती है उसमें दरवाज खुले रहते हैं वो खोना चाहिए होता है लेकिन जो सामने सेनापती है वो ऐसे भाइसा नहीं करता करती उनका वो रॉल था और वैसा उन्होंने किया लेकिन हम जानते हैं कि उनके विचारधन को हम समगरता से देखे और देखे तो जो बात अभी माहरुगर्जेन ने बताई है उनके बारे में पुस्तक में वेल रिसर्च ऐसी लिखी है वो शत्व प्रतिशत सही है लेकिन ये कैलमनी जो होती है ना अपने प्रजातंत्र में राजनीतिक विचार के अनेक प्रवा है और होते ही है प्रजातंत्र नहीं होता तो भी हमारे यहां तो ये माना जाता है कि मतभिन्नता ये स्वाभाविक है हम संगटन सुक्त कहते हैं उसमें एक जगा सहचित्त ऐसा शब्द है बाकी सब जगा समान या सम ऐसा शब्द है समानो मंत्र समिति समानी समानमन सहचित्त मेशा विनोबाजी भावे कहते हैं कि रुगवेतकार मनुष्य को जानते थे इसलिए उन्होंने ये माना कि समिती समान हो सकती है मन समान हो सकता है मंत्र समान हो सकता है सब मनुष्य का चित्त समान नहीं होता है कभी इसलिए मत एक बात के अनेक लोगों के हमेशा अलग-अलग होते है लेकिन एक बात होती है कि हमारे मत अलग है तो भी हम एक साथ चलेंगे यह जहां होता है वहां मतों का शास्त्रार्थ होता है एक सहमती बनती है जिनका नहीं माना गया वो अपना मत उसमें विलिन कर देते हैं और पूरा समू आगे बढ़ता है कदम से कदम मिला के आगे बढ़ता है एक स्वर में बात करता है हमारे राक्रियता के यह सारे मूलत अत्व है उसका उद्गोस करने वाले सावर्ची जी को ये जिनको ये उदार्था पता नहीं है उन लोगों ने बदनाम करने का अखंड़ प्रयास चला है आज भी चलता है अस्तविक सावर्कर जी के समकालिन अन्य विचार के जो लोग थे उस समय के लोग एकदम गहरे और उंचे लोग है उनके मतबेद स्वाबा भी एक मतबेद है गांडी जी के और सावर्कर जी के मतबेद तो जग जाए रहे कोई ये सिद्ध करने का प्रयास बिलकुल न करें उनके मत समान थे ऐसा नहीं है परंतु गांदी जी की सावरकर जी के बारे में भावना एक समान चेत्र में प्रामानिकता से निश्वार्थ बुद्धी से सर्वस्व समर्पन करके काम करने वाले कार्यकरताओं की आपस में जो होती है वैसी ही थी गांदी जी का स्वास्थ खराब हुआ चिंतित हो गया सारा देश सावरकर जी ने वक्तव्य दिया कि गांदी जी जैसा महापुरोष उसको इसकी आवश्रता बहुत है देश में उनके स्वास्थ को ठीक रहना चाहिए रखना चाहिए और गांदी जी को हमारी वि सावरकर जी को ऐसे नापना भी कठे नहीं इतना मल्टी डाइमेंशनल बहु आयामी व्यक्तित उनका था उत्तम प्रतिभावान साहित थे उनके कविताये उनके नाटक उनके लेक उत्तम वक्ता किसी भी विशय का मरम जानकर उसके बारे में मत्वेक्ता करने वाले मरम ग्या पर्फकरता के त्यंत पुरसकरता और समाज की रूढ़़ी कुरुतियों के समूल उच्चातन अंद विश्वासों के प्रखर्फकरते रतना गिरी में उनोंने सामाजिक समरस्था के लिए जो काम किया, डॉक्टर अंबेडकर उनको एप्रिशेट करते थे, उस समय जो तथा खथित उच्च जातियों के प्रमुक थे याने धुरीन थे और सक्रिय थे समाज में, डॉक्टर अंबेडकर साहब ने सबसे अच्छा मत सावरकर जी के बारे में व्यक्त किया है, उनके क्षुद्र दृष्टी रही, क्षुद्र बुद्धी रही तो क्या कहना, वो तो किसी को भी नीचे उतारने में, कभी ने पूछा भई, लक्ष्मी जी कमल में निवास करती है, और शंकर जी तो वो बरफ में जाके बैठ गए कहलास पर, और ये तो सागर में छुप गए ही अब आदमी के बुद्धी छोटी है तो क्या करेगा, ऐसा ऐसा लोगों ने सावरकर जी के बारे में और कई प्रकार की निंदाय प्रचारी की, वो तो यानि मुझे तो दखल पातर भी लगती नहीं, मैं गुसा तो आपके जितना ही आता है मुझे, लेकिन मैं चिंतित नही के लिए वो अत्यंदई तुच्छ है, वो सारा निंदा का तमस विदिरन करके सावरकर जी के विचारों का प्रकाश हम तक तो पहुंची रहा है, आज 45 वर्ष हमने सब प्रकार के अनुभो लिये, उसके बाद आज लगता है लोगों को कि बात तो सही है, ये अगर उस समय लगती है, उस समय फिर हिंदु समाथ कहता, कि भाई आप लोग क्यों अलग, आप हमारे हो, आप हमारे भाई हो, करता विया में आपका भी हिस्सा है, और जो मिलेगा उसमें भी आपका हिस्सा है, बराबरी से चलो, you are not a minority, अभी हमारे उनोंने पारुखान सामने उनोंने कह अभशक थामी, समविदान सभा के समय भी कुछ मुसल्मान सदस्यों ने ये मत्वेक्त किया था, ये भेद हम क्यों करते हैं, भाई हम एक देश के जाए, एक देश के उपगे, हम परसपर भाई है, पूजा अलग होना हमारे देश की परंपरा है, भाषा है अलग होना हमारे देश की परंपरा है यह सारी बाते अलग होने के बाद भी हम एक देश के लिए लड़ते रहे रावन का खत्रा राम के राज्य पर नहीं था बीच में बहुत बड़ा दंडक आरेन्ने था लेकिन अयुद्या का राजकुमार चलकर दक्षिन में करके रावन का विदोंस करके क आकर चंद्रकुप्त को ले गया उसको खड़ा करके और उसने यह अवन के आकरणों का प्रतिकार करवाया मगत के सामराज्य से यह उद्योकर्मी के आवश्यक्ता क्या थी क्योंकि सारा जेश एक है भाई शिवाजी महाराज ने औरंग जेब को पत्र लिखा काशी का मंदि कि हिंदु मुसल्मान दोनों को भगवान ने उत्पन्न किया है इसलिए प्रत्यक राजा का करतव यह दोनों को समान आख से देखकर उनके साथ विवार करें तुम अत्यजार कर रहे हो सावधान तुम अगर ऐसी चलते रहो गए तो मेरी तलवार लेकर मुझे उत्तर में आ कि इसारद एशेग है और अन्यक भाषा है अन्यक पन्त है सब सब कुछ है लेकिन हम सब लोग एक भारत माता के सपूत है एक सांसकृति की विरासत दार है जो साब विश्व को साथ में जल चलना सिकाती है उसकी आज दुनिया को अवश्यक्ता है दुनिया को उसको देने का काम भारत को करना है वो करने के लिए भारत समर्थ हो इसको समझने वाला हिंदू समा सशक्त हो क्योंकि सत्य के पीछे शक्ती नहीं है तो दुनिया उसको नहीं मानती और शक्ती के पीछे शील नहीं है तो वो उन्मत्त होती है इन बातों को जानने वाले सावरकर जी ने ये बताया है वो जो आखरी पेरिग्राफ पढ़के बताया कि ऐसा समर्था संगटिज बलसंपन न हिंदू गीता के अलावा दूसरी बात नहीं कहेगा वो वसोजईवा कुटुमबकम की ही बात करेगा क्योंकि हमारा यही पसायदान है हमको पुरुवजव से मिला हुआ उसी को हमको समय समय पर देना पड़ता है उसके लिए इस देश में जो प्रत्यक है उसका दाहितु है समान दाहितु वाले हम लोग है हमारी मात्र भूमी विभाजित नहीं हो सकती अभिनो भारत उनका जो क्रांतिकारी आंदोलन था उसका सांगता समारों उनने बाद में काजिस में पूज़नीय गुरुजी उपस्तिति उस स्रमाइक उनका भाशन है कि हम हिंदु सिंधु के विना रह कैसे सकते हैं उनी सो सट्ट की बात है उनने तब भी यह सोचा था कि भारत एक होना चाहिए एक होगा योगी अर्विंद ने कहा था कि अब यह विवाजन हो गया तो इसके कारण बहुत भटका होगा लेकिन अन्ततो गत्वा फिर से अखंड भारत उदियमान होगा होगा ये विश्व के लिए आवश्चता है आज स्वर्गी राम मनुवर लोहिया जी की जैनती है वो भी अखंड भारत का स्वपना देखने वालों में एक थे आज हम सावरकरजी को स्मरण करें उनके असली रूप में रंगे में उनको देखे ऐसा देखने के लिए ऐसी पुस्तकों का आध्यान करें ऐसी पुस्तकों को घर में खरीद कर रखे ताकि हमारी नई पीडी भी उसको पड़े और सही जानकारी ले और फिर से उस खोई विक्रा बढ़ता है इसलिए उन्होंने हमको बुलाया है लेकिन ठीक है विक्रा बढ़े मेरी शुभेचा तो ही पर उन्तो साथ साथ ये संकल्प अगर अपने समाज में बनता है तो लेखक दोई का जो इतना परिश्रम है इतने कम समय में इतना गहन अध्यान कर और ऐसे व प्रकाशन भी तो उन्होंने भी इसको प्रकाशित करने का साहस किया तो वो फालतू नहीं जाएगा अगर ये संकल्प लेकर हम खड़े हो जाएंगे और एक आधर्श भाई चारा युक्त समाज बलसंपन्न समाज विश्वहिताईशी समाज स्वनिर्भर समाज बनकर देंगे वो दिन हम जल्दी देखे ये शुभकामना आपको विज्जा दश्मी के दो दिन पहले ही देता हूं और मेरा भाशन समाज